अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज हम vanilla cake बनाएंगे, वो भी कढ़ाई में, बिना ओवन के हम इसको बनाएंगे और एकदम परफेक्ट Cake ये बनेगा। और बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ हम इसको बनाएंगे और जो कढ़ाई में बेक करके मुझे एक्सपीरियंस हुआ है वो भी मैं आपसे शेयर करूँगी। शाम की चाय के लिए तो ये Cake मस्ट होता है और अगर घर का बना हुआ हो तो और भी ज़्यादा टेस्टी होता है। तो फिर चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो Ingredients मैंने ले लिए हैं। वन एंड हाफ़ कप मैंने मैदा लिया है, वन कप मैंने शुगर ली है और इसको ग्राइंड करने से पहले मैंने मेज़र किया था और हाफ़ टेबल स्पून मैंने इसमें baking powder लिया है और 1 टीस्पून मैं इसमें vanilla essence डालूँगी और ये थ्री फोर्थ कप जो है oil है और हाफ़ cup milk है और तीन अंडे हैं। और अब सबसे पहले मैं अंडों में जो हमने शुगर को ग्राइंड किया है वो मैं इसमें डाल रही हूँ और शुगर के साथ में मैं इसको अच्छे से बीट कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले इसको फोक की हेल्प से मिक्स कर लूँगी ताकि फिर जब मैं इसको बीट करूँ तो फिर ये उड़े नहीं। तो यहाँ पर देखिए मिक्स हो गया है। अब हम इसको बीटर की हेल्प से अच्छे से बीट कर लेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप हैंड से भी कर सकते हैं, फोक की हेल्प से, या फिर जो हैंड विस्कर आता है उसकी हेल्प से भी आप इसको अच्छे से फेंट लें। तो यहाँ पर देखिए हम इसको जब तक के फ्लफ़ी नहीं हो जाता और इसका कलर नहीं चेंज हो जाता तब तक हम इसको इसी तरीके से फेंटते रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसका कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है और यहाँ पर देखिए क्रीमी फॉर्म में आ गया है। यही टेक्सचर हमें इसका चाहिए, इसी टेक्सचर तक हमें इसको लगातार बीट करते रहना है, तभी अच्छा Cake बनेगा और दानेदार Cake बनेगा। तो ये यहाँ पर बस हमारा मिक्सचर रेडी है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी इसकी जो पहचान है वो क्या है। ये परफेक्टली डन हो गया है। अब देखिए किस तरीके से भर भर कर स्पून में आ रहा है। अगर ये अच्छे से नहीं बीट होगा ना तो फिर ये इस तरीके से भर भर कर नहीं आएगा, वो बहुत ही थिन सी कंसिस्टेंसी में होगा, रनी सी कंसिस्टेंसी में होगा। और यहाँ पर देखिए अच्छे से थिक हो गया था ये। तो अब मैं इसमें जो हमने मैदा लिया है वो मैंने डाल दिया है और ये हाफ़ टेबल स्पून में इसमें baking powder डाल रही हूँ। और मैं देखो मैंने पहले ही छान लिया था। बस सभी Ingredients अब हम इसमें डाल देंगे। ये मैंने oil डाल दिया है और मिल्क भी डाल देंगे।
और जो vanilla essence है हमारे पास वो भी डाल दूँगी। और मैं वन टीस्पून ही डालती हूँ वन एंड हाफ़ कप मैदा में, क्योंकि फिर इसकी बहुत ज़्यादा स्मेल आती है। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो फिर आप वन एंड हाफ़ टी स्पून कर सकते हैं। तो यहाँ भी मैं फोक की हेल्प से इसी तरीके से इसको मिक्स कर लूँगी। अगर मैंने डायरेक्ट इसमें बीटर चला दिया तो फिर ये इसी तरीके से मैदा भी उठ जाएगा। और एक ही डायरेक्शन में हमेशा जो इसका मिक्सचर होता है Cake का, उसको हमें चलाना चाहिए, बीट करना चाहिए, नहीं तो फिर उसमें अच्छे से हवा नहीं भरती। इस मिक्सचर को मैं सिर्फ सात से आठ सेकंड के लिए ही मिक्स करूँगी, उससे ज़्यादा नहीं करूँगी, नहीं तो फिर ये जिस बैटर से हम ब्रेड बनाते हैं उस उस कंसिस्टेंसी में चला जाएगा। ब्रेड बनाने के लिए हम ज़्यादा इसको मिक्स करते हैं ताकि जो ग्लूटेन है उसमें ज़्यादा इलास्टिसिटी आ जाए, पर यहाँ पर हम ऐसा नहीं करते। तो ये जो साइड्स में लगा हुआ है इसको भी मैं निकाल लूँगी और फिर से एक दो सेकंड के लिए मैं इसको चलाऊँगी। टोटल सात से आठ सेकंड के लिए ही मैं इसको चलाया है मैंने। और अगर आप हाथ से मिक्स कर रहे हैं तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख लें, बस इसी कंसिस्टेंसी तक आपको इसको हैंड से मिक्स करना है और हैंड से भी ज़्यादा देर तक मिक्स नहीं करेंगे। बस ये देखिए अच्छे से मिक्स हो जाए तो चाहे आप हाथ से कर रहे हैं चाहे मशीन से कर रहे हैं, बस उसको रोक देना है फिर। तो यहाँ पर मैंने एक मोल्ड ले लिया है, अब इस पर इसको मैं ग्रीस कर दूँगी, ऑयल मैं इस पर लगा रही हूँ चारों तरफ अच्छी तरीके से इस पर मैं ऑयल लगा लूँगी। अगर इस इसको अच्छे से ग्रीस नहीं करेंगे तो फिर जो Cake है ना वो इस पर चिपक जाएगा, लास्ट में निकलेगा नहीं। तो अब मैंने इसको ग्रीस करने के बाद इस पर मैं मैदा लगा रही हूँ, इसकी सभी साइड्स पर अच्छे से लगा लूँगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए मैंने चारों तरफ इस पर मैदा भी लगा लिया है। तो ये देखिए यहाँ पर अच्छे से मैंने मैदा लगा लिया है। अब जो हमारा जो मिक्सचर है मैं उसको इसमें पोर कर दूँगी। देखिए कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी हमारे इस मिक्सचर की आई है। जो ये बैटर है हमारा कितना अच्छा बना है, एकदम स्मूथ है। तो ये यहाँ पर मैंने डालने के बाद दो से तीन बार इसको अच्छे से टैप करूँगी ताकि इसमें जो बबल्स हैं वो निकल जाएं। अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई का ओवन बना लिया है। इसको मैंने पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर गरम कर लिया है। और ये जो Cake रखने के बाद, Cake का बैटर इसमें रखने के बाद मैं इसको लो फ्लेम पर कर दूँगी और ढक कर रख दूँगी। और देखिए यहाँ पर इतना इसमें डिफरेंस आ रहा है, थोड़ा ऊपर है ये।
जो मोल्ड मैंने रखा है इसमें इतना गैप होना चाहिए, नहीं तो Cake नीचे से लग जाएगा।
मैं इसको ढक कर रख दूँगी। अब मैं आपको बताऊँगी कि मुझे कढ़ाई में बनाते हुए क्या वो परेशानी हुई। अब जो है, जो इसकी हीट है वो ऊपर तक अच्छे से नहीं फैल रही थी, ऊपर की साइड से कच्चा ही निकल रहा था। तो अगर आप इसको किसी भिगोने में जो गहरा हो उसमें पकाएंगे तो फिर ऊपर तक अच्छे से इसमें हीट आएगी। अब यहाँ पर एकदम से Cake के ऊपर ढक्कन आ रहा था तो अच्छे से इसके ऊपर हीट नहीं जा रही थी, इसी वजह से इसे ऊपर से पकने में प्रॉब्लम हो रही थी और ये मुझे काफ़ी देर तक पकाना पड़ा। तो आप इसको किसी गहरे बर्तन में पकाइएगा जिससे कि अच्छे से हीट इसके ऊपर भी आ जाए। अब देखिए जैसे मैंने इसके ऊपर ढक्कन रखा हुआ था तो बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं था ढक्कन और Cake में, इसी वजह से ऊपर की साइड से मुझे बहुत देर पकाना पड़ा। तो यहाँ पर देखिए ये हमारी जो स्टिक थी ये क्लीन आई है। अब हमारा Cake रेडी हो गया है। तो जो इसकी ये साइड्स हैं, सबसे पहले मैं इसको काट लूँगी और उसके बाद Cake आसानी से निकल जाएगा। तो ये ये काटूंगी जो इसकी साइड से जो फैला हुआ है ऊपर से, उसके बाद देखिए आसानी से निकल गया था।
अब मैं इसको Cake की शेप में काट लूँगी। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी। अगर आपको पसंद आए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।